हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में सक्युलेंट का सीज़न स्टार्ट हो चुका है। इस समय सक्युलेंट्स की तमाम ऑर्नामेंटल वैरायटीज़ आपको नर्सरीज में दिख जाएंगी। इतनी खूबसूरत होती हैं, आपका मन ललचाता है, पर पास्ट एक्सपीरियंस आपको रोक देता है। आज मैं आपको कुछ ऐसी प्रिकॉशंस बताऊंगी या कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि आप सक्युलेंट खरीदते समय उनको ध्यान रखें ताकि आप एक हेल्दी सक्युलेंट प्लांट खरीद पाएँ। वो अगर हेल्दी होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा समय तक आपके पास चलता रहेगा। सक्युलेंट पे मैंने बहुत सारे इंफॉर्मेटिव videos बना रखे हैं। सक्युलेंट से रिलेटेड हर तरह की इंफॉर्मेशन आपको मेरे videos में मिल जाएगी। videos के जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कुछ लिंक आपको टाइम टू टाइम इस वीडियो में भी आते हुए मिलेंगे। उन पे जा करके या डिस्क्रिप्शन में जा करके आप मेरे तमाम succulent related informative videos को देख सकते हैं। आज का जो वीडियो है वो इस बारे में है कि आप नर्सरी में जाएं तो किस तरह से अपने लिए एक बेहतरीन सक्युलेंट प्लांट का चुनाव करें और लाने के बाद क्या-क्या ऐसा करें, क्या ना करें जिससे आपके प्लांट लंबे समय तक आपके कलेक्शन में बने रहे। क्योंकि हम सब ये जानते हैं कि बहुत सारी ऑर्नामेंटल सक्युलेंट्स की ऐसी varieties होती हैं जो हमारे यहाँ गर्मी का मौसम स्टार्ट होते ही खराब हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं। तो इसलिए कम से कम अगर आप उनको तीन चार महीने, पाँच महीने अपने पास रखना चाहते हैं तो कम से कम कुछ बातों का ध्यान रखें ताकि आप एक हेल्दी प्लांट ले पाएं जो आपके कलेक्शन में लंबे समय तक बना रहे। तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
जब आप सक्युलेंट को लगाना चाहते हैं और आपने पहले नहीं लगाया है या आपके जो पिछले अनुभव हैं वो उतने ज़्यादा सफल नहीं हुए हैं, तो जब आप नर्सरी में सक्युलेंट्स को दोबारा ख़रीदने जाएं तो सबसे पहले जो आपको ध्यान रखना है वो ये रखना है कि जब आप सक्युलेंट ले रहे हों तो नर्सरी वाले से क्लैरिफाई करें कि क्या ये सक्युलेंट की वैरायटी कितने समय तक चलेगी, क्योंकि Echeveria, हाउस लीक, बहुत सारी ऐसी सक्युलेंट की varieties हैं जो हमारे यहाँ सिर्फ और सिर्फ मार्च एंड तक चलती हैं, क्योंकि जैसे ही टेम्परेचर 25 डिग्री के ऊपर जाने लगता है और 30 डिग्री के ऊपर जब पहुंच जाता है तो बहुत सारी ऐसी varieties हैं जो एकदम से कोलैप्स कर जाती हैं, यानी कि ख़त्म हो जाती हैं, क्योंकि उसके ऊपर की जो तापमान है उसको सह नहीं सकती हैं। और ये एक फैक्ट है जो नर्सरीज़ में नॉर्मली नहीं बताया जाता है। दूसरी बात ये है कि अगर वो आपको ये कहता भी है कि ये इंडोर प्लांट है तो आप ये बिल्कुल मत मानिए। सक्युलेंट्स आउटडोर प्लांट्स होते हैं, उनको माइल्ड सन की ज़रूरत होती है और हमारे यहाँ विंटर्स में सन दो महीने तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर रहता है, उतना तेज़ नहीं होता है। वैसे में आपको इनको अगर आप चाहें तो साउथ फेसिंग एरिया में भी रख सकते हैं, वेस्ट में भी रख सकते हैं, ईस्ट में भी रख सकते हैं, पर नॉर्थ डायरेक्शन उस समय इनके लिए सही नहीं है। इसका मतलब ये है कि इनको लाइट तो पूरे दिन चाहिए और धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ तीखी धूप के अलावा इनको सर्दियों के मौसम में धूप की ज़रूरत होती है।
अब जब आप सक्युलेंट का चुनाव कर रहे हैं और आपने मन बना लिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि सक्युलेंट ऑर्नामेंटल सक्युलेंट्स की सबसे खूबसूरत जो वैरायटी होती है वो Echeveria होती है। और Echeveria हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में आप ये समझ लीजिए कि अक्टूबर से लेकर के और मार्च तक अच्छे से चलते हैं, उसके बाद ये ख़त्म हो जाते हैं। एक तो इनकी टेंडेंसी होती है जैसे ही मदर प्लांट में फ्लावरिंग होती है वो डिजनरेट हो जाता है, पर आपके लिए अपने ऑफस्प्रिंग्स पप्स को छोड़ जाता है या आप उनको लीव से प्रोपगेट कर सकते हैं। पर Echeveria आपका अगर वो आपसे कहता भी है कि शेड में रख लेना, छाए में रख देना, पूरे साल चलेंगे, तो आप ये बिल्कुल भी मत मानिए। जो रिलेटिवली स्टर्डी वैरायटी जैसे सेडम की तमाम वैरायटीज़ ऐसी हैं, Haworthia की तमाम वैरायटी ऐसी हैं जो साल भर चलती हैं, लंबे समय तक चलती हैं। फिर आप ये मान के चलिए कि ये जैसे आपके डाहेलिया, गुलदाउदी और इस तरह के सीजनल फ्लावर्स जितने टाइम तक लगे रहते हैं उतने टाइम तक ये भी लगेंगे। लेने के पहले आप सबसे पहले ये चेक कर लीजिए कि कहीं आपका प्लांट ओवर वाटरिंग की वजह से पहले से ही ख़राब यानी कि गल तो नहीं रहा है। तो उसको इस तरह से उसके पॉट को चारों तरफ से घुमा करके अच्छे से चेक कर लें कि कहीं आपका प्लांट ख़राब तो नहीं हो रहा है, उसकी नीचे की पत्तियां गीली और काली तो नहीं हो रही हैं, क्योंकि अगर पत्तियां गीली और काली होंगी तो इसका मतलब रूट रॉटिंग हो रही है। पर अगर आपकी पत्तियां नीचे इस तरह से सूख के पीली हो रही हैं तो ये नेचुरल डीजनरेशन है लीव्स का, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ऐसा प्लांट आप ले सकते हैं, लाने के बाद उसकी इस तरह की सूखी पत्तियों को निकाल सकते हैं, क्योंकि सक्युलेंट बहुत ज़्यादा उनकी सेंसिटिविटी होती है वाटरिंग के प्रति और एक्सेसिव वाटरिंग इनको ख़राब कर देती है, क्योंकि ये एटमॉस्फेयर से अपनी ज़रूरत का पानी अपनी लीव्स में और स्टेम में स्टोर रखते हैं, इसलिए इनको बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है और ज़्यादा पानी इनको ख़राब कर सकता है। ये चेक करने के लिए कि आपका जो सक्युलेंट है वो ओवर वाटर तो नहीं है पहले से ही या गल तो नहीं रहा है, आप उसकी स्टेम या रूट वाले पोर्शन को चेक करें, देखिए कहीं वो पिलपिला या काला तो नहीं पड़ रहा है। फिर पत्तियों को चेक करें। पत्तियां चेक करते समय जैसे आप ये देखिए, ये नीचे की जो पत्तियां हैं ये पीली और पतली हो गई हैं, इसका मतलब ये नेचुरल एजिंग की वजह से हो रही हैं। पर अगर थिक लीव हो और वो ट्रांसपेरेंट हो रही हो, मशी हो रही हो, पिलपिली हो रही हो या काली पड़ रही हो, तो आप ये जान जाइए कि ये प्लांट डीजनरेशन के मोड में है और ये गल रहा है। इसलिए आपको ऐसा प्लांट बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि वो प्लांट जब आप लाएंगे तो वो आपके साथ यहाँ बहुत दिन नहीं चले, क्योंकि वो ऑलरेडी डीजनरेशन मोड में जा चुका है।
दूसरी चीज़ जो आपको देखनी है वो देखनी है कि जब आप रोजेट शेप वाले succulents लेंगे तो जो उनका रोजेट होगा वो कॉम्पैक्ट होना चाहिए, यानी कि छितराया हुआ या फैला हुआ नहीं होना चाहिए। छितराया हुआ या फैला हुआ होने का मतलब ये है कि ये प्लांट अब डी जनरेशन के मोड में जा चुका है, थोड़े दिन में इसकी पत्तियां काली पड़ने लगेंगी, टूट के गिरने लगेंगी और ये प्लांट ख़त्म हो जाएगा। इसलिए बहुत ही गठीले सुगठित प्लांट को लें। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान देने की है कि आपका जो प्लांट अगर रोजेट शेप का है तो आप ये देखें कि उसकी जो पैटर्न है वो पूरा बना हुआ हो, यानी कि कहीं ऐसा ना हो कि आपका प्लांट में जो है वो पेटल्स अनइवन हो, कहीं पे ज़्यादा हो कहीं पे कम हो और वो देखने में भद्दा लग रहा हो ना कि खूबसूरत लग रहा हो। क्योंकि मेरा ये मानना है कि हमको जब पैसे खर्च करने ही हैं तो हम अपने लिए बेहतर से बेहतर चीज़ का चुनाव करें ताकि हमको फ्रस्ट्रेशन भी ना हो, निराशा भी हाथ ना लगे। ये जो ऑर्नामेंटल सक्युलेंट हैं ये अलग-अलग शहरों के हिसाब से अस्सी रुपये से लेकर के सौ डेढ़ सौ रुपये तक के इनके छोटे पॉट्स इस तरह के मिलते हैं। और आप एक अच्छे कंज्यूमर की तरह ये देखें, किसी में अगर ऑफस्प्रिंग निकल रहा हो या किसी में दो रोजेट्स हों या किसी में एक नया बेबी प्लांट और बन रहा हो, उस तरह के प्लांट को प्रेफर करें। उससे आपको ये बोनस की तरह होगा। बाद में उस प्लांट को आप स्टेम कटिंग से अलग करके प्रोपगेट कर सकते हैं। और लेने के बाद भी आपको ये ध्यान रखना है कि एकदम से लाते ही या नर्सरी में ही उसको रिपोर्ट नहीं करा लेना है। ऑर्नामेंटल सक्युलेंट की ज़्यादातर वैरायटी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होती हैं, इसलिए जो नर्सरी पॉट्स होते हैं वो उनके लिए काफ़ी होते हैं। हद से हद अगर आपको ये प्लास्टिक के पॉट अच्छे नहीं लग रहे हैं तो आप इनको फर्दर किसी टेराकोटा या सेरेमिक के पॉट में डाल सकते हैं। और जो आपके अच्छे बड़े सक्युलेंट हैं उनको आप टेराकोटा के पॉट में लगाएं और उसके लिए Cactus और सक्युलेंट सॉयल या फिर खंगर में ही आप उनको लगाएं। पर जो छोटी ही वैरायटी है आपको पता है कि तीन और चार महीने ही चलेंगी, तो वो जो छोटे पॉट्स होते हैं वो उनके लिए माफिक होते हैं, उनको उसी में रहने दें, उनसे छेड़छाड़ ना करें। अगला मेरा जो सक्युलेंट का वीडियो होगा वो मैं सक्युलेंट की रिपोर्टिंग कैसे करें या किन सक्युलेंट्स की रिपोर्टिंग करें, किन की नहीं करें, इस पे ही मैं अपना अगला वीडियो बनाऊंगी। सक्युलेंट आप लाते हैं, लाने और इस दौरान कुछ लीव्स जो हैं वो अपने आप ही स्टेम के जॉइंट से टूट करके अगर निकल जाती हैं तो ये लीव्स, इस तरह की जो लीव्स होती हैं इनसे आप नए प्लांट फर्दर प्रोपगेट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, आप उसको देख सकते हैं। इस तरह की जो पत्तियां हैं उनमें प्रोपगेशन पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये जॉइंट से टूटी हुई नहीं होती हैं। इसके अलावा जब आप प्लांट ले रहे हों तो सॉयल को भी ज़रूर जांच लें, क्योंकि अगर वो कोकोपीट में लगा है तो उस सक्युलेंट को ना लें। कोकोपीट सक्युलेंट्स के लिए एक अच्छा मीडियम नहीं है। और इसके साथ ही साथ आप जब सक्युलेंट को ले रहे हों तो एक बार ये चेक कर लें कि कहीं उसकी सारी लीव्स लूज़ तो नहीं हो रही हैं। अगर उसकी लीव्स ज़्यादा झड़ रही हों तो आप ये समझ लें कि उसमें रॉटिंग की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। ऐसे सक्युलेंट को भी बिल्कुल ना लें।
इन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप अपने लिए निश्चित ही एक हेल्दी सक्युलेंट का चुनाव कर सकेंगे जो लंबे समय तक आपके साथ बना रहेगा।
ये रोजेट्स तो नए बने हैं। जब आप इनको लाएँ तो पीले।
आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। वीडियो अगर पसंद आते हैं तो उनको लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि लाइक करने से वीडियोस की रीच बढ़ती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचते हैं। और इसके साथ ही अगर आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स गार्डनिंग में इंटरेस्ट रखते हो, गार्डनिंग लविंग हो या उनको होम डेकोर में इंटरेस्ट हो, तो आप मेरे इस वीडियो के लिंक को उनको फॉरवर्ड कर सकते हैं। Thank you very much.